ये मिशन उम्मीदों के इंधन पर आगे बढ़ रहा है। संयुक्त अरब अमीरात किसी दूसरे ग्रह पर प्रोब भेजने वाला पहला अरब देश बनने की तैयारी में है। जापानी रॉकेट के जरीए भेजा जा रहा इनका औरबिटर साथ महीनों के सफर के बाद मंगल ग्रह तक पहुँचेगा। इस अभियान का लक्ष मंगल पर उतरना नहीं बलके उसके चारों और एक साल तक परिक्रमा करते हुए जलवायू और वायू मंडल संबंधी जानका कारियां जुटाना है हमारा मिशन मंगल पर पहुँचना नहीं है इसका लक्ष बहुत बड़ा है हम चाप छोड़ना चाहते हैं हम यूए को एक प्रतियोगी रचनात्मक और नॉलेज पर आधारित अर्थ विवस्था बनाना चाहते हैं अर्थ विवस्था में विविधित के बढ़ने का भी संकेत है अंतरिक्ष उड़ानों के मामले में इसराइल इस खेत्र में अग्रणी है पिछले हपते उसने नया जासूसी उपग्रह ओफैक 16 लॉंच किया लेकिन मध्यपूर्व के बाकी देश उसकी बराबरी की कोशिश में जुटे हैं विशेशग्यों का कहना है कि मंगल मिशन से यूएई का प्रभाव और बढ़ेगा यूएई इस अभ्यान का पूरा फाइदा उठाने की कोशिश करेगा वो दिखाना चाहता है कि उनकी ताकत को कोई नजर अंदाज न करे मुझे लगता है कि इसके बाद कोई देश यूएई की राय जाने बहुत बड़ी काम्यावी होगी लेकिन साथ ही ये क्षेत्र में अंत्रिक्ष को लेकर मची होड की दशा और दिशा भी बदल देगा